For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Movies Adda. Eid का दिन सभी movie buffs के लिए बहुत ही खास होता है, क्योंकि हर साल Eid पर Salman Khan की कोई न कोई फिल्म लाइन अप होती है. इस साल भी वो अपनी फिल्म भारत को Eid पर रिलीज करने वाले हैं. ये फिल्म Korean Film and Ode to My Father का official adaptation है और इस अनोखी कहानी को देखने के लिए फैन्स काफी बेताब हैं. मगर Salman Khan ने अब तक Eid 2020 का slot book नहीं किया है, पर उनकी जगह करन जोहर ने Eid 2020 पर अपनी period फिल्म तक्त रिलीज करने का decision लिया है. वैल ये फिल्म एक multi-starrer फिल्म है जो की बहुत ही बड़े scale पर बन रही है. इस फिल्म को लेकर भी सभी के मन में काफी excitement है. लेकिन अगर Salman ने अपनी अगली फिल्म दबंग 3 या फिर किसी और फिल्म को Eid 2020 पर रिलीज करने का decision ले लिया, तो बॉक्स ओफिस पर होगा बड़ा धमाखा. तो अब सब की नज़रे इस clash पर गड़ी हुई हैं. और ये देखना है कि Eid 2020 पर बॉक्स ओफिस पर कौन सा सैलाब आने वाला है. तो Eid 2020 पर तक्त, दबंग 3 या कोई और फिल्म आपकी क्या choice होगी? नीचे दिये comment section में हमें जरूर बताएं. झाल झाल